दोस्तों नमस्कार, न्यू TRADERS DAILY HELP में आपका स्वागत है। मैं हूँ राजेंद्र यादव। हम लोग अब bank nifty का प्रेडिक्शन करेंगे। से नहीं हो रहा है, यहाँ से करना पड़ रहा है। चालू हुआ? हाँ ठीक है। यह है bank nifty पाँच मिनट का चार्ट और आज की डेट ट्वेंटी नाइन। कितना बढ़िया आज की मार्केट रही है। और देखो ये है पाँच मिनट का सपोर्ट रेजिस्टेंस, ठीक है ना। और मार्केट यहाँ पे ओपन हुई, नीचे आई, नीचे आके देखो इसने एक हाई लगाई, यहाँ पे इसने ब्रेक किया और एक स्विंग बनाया। स्विंग बना के फिर यहाँ पे ऊपर गया, इस स्विंग को ब्रेक किया, लेकिन फिर यहाँ से ये नीचे आया, नीचे आके थोड़ा थोड़ा सस्टेन किया, सस्टेन करके ये फिर अब देखो अब इसके ऊपर ये कैंडल है, इस कैंडल ने ब्रेक किया, इसके ऊपर जिसने भी एंट्री लिया होगा बहुत बढ़िया आज का टारगेट था। वैसे देखो यहाँ तक मैं कोई भी यहाँ लिया होगा तो यहाँ निकल गया होगा, क्योंकि यहाँ पे इसने फिर सस्टेन किया, फिर ऊपर गया, फिर यहाँ से थोड़ा सा नीचे आया और फिर ये टारगेट दिया, इसके बाद फिर ये टारगेट दिया। आज बहुत बढ़िया काम किया है bank nifty ने। देखते हैं पंद्रह मिनट के चार्ट पे क्या किया इसने। ये देखो पंद्रह मिनट का चार्ट आप देख लो, ये सपोर्ट, ये रेजिस्टेंस, इसने देखो कितना बढ़िया है। यहाँ पे ओपन होके थोड़ा सा नीचे आया, फिर रिजेक्शन दिया, फिर ये क्या करता है दूसरी तीसरी कैंडल ने ब्रेक कर दिया, ब्रेक करके ये फिर से ये नीचे आया। नीचे आने के बाद देखो ये, ये है स्विंग, ये स्विंग को इस कैंडल ने ब्रेक किया। इसके बाद टारगेट देखिए, अगर आप यहाँ भी लिए होंगे तो भी कितना टारगेट है, सौ पॉइंट का टारगेट है, इतना ही सौ पॉइंट का है। इसके बाद में ये थोड़ा सा फिर यहाँ पे रुकता है, फिर ऊपर आया और फिर कितना बढ़िया टारगेट है। आज बहुत बढ़िया bank nifty ने मार्केट पॉजिटिव है। अब हम लोग देखिए कितनी बड़ी कैंडल बनाया है इसने, अब हम लोग इस हाई को ब्रेक कर चुके हैं, ठीक है ना। हमने इस हाई को ब्रेक कर दिया है और ब्रेक करके क्लोज कर दिया है। अब हमको लग, उम्मीद है कि अब हम लोग यहाँ से और ऊपर, ये 45 जो आपको दिख रहा है ना, या कल हम लोग पैंतालीस हज़ार के आसपास होंगे या तो इसको ब्रेक करेंगे। पैंतालीस हज़ार को हम ब्रेक कर सकते हैं। ये है इस रेजिस्टेंस, इसके बाद एक पैंतालीस हज़ार का रेजिस्टेंस, फिर पैंतालीस पाँच सौ, फिर छियालीस हज़ार, फिर ये छियालीस पाँच सौ। मार्केट चल चुकी है ऊपर की तरफ। अब देखते हैं आगे क्या करती है। देखिए यहाँ से इसने यहाँ पे सस्टेन करते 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 यहाँ से ये चल चुकी है, ठीक है ना। आपको थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूँ क्योंकि वैसे दिखता नहीं, जूम करके दिखा दे रहा हूँ मैं, देख लीजिए। देखो इसने क्या किया, अभी तक क्या कर रहा था ये, देखो देखो यहाँ से ये यहाँ आई है, यहाँ से ऊपर गया, ये भी पॉजिटिव कैंडल है, ये भी पॉजिटिव कैंडल है, लेकिन देखो यहाँ से ये वाली कैंडल यहाँ से आके गैप डाउन नीचे ओपन हुआ और फिर यहाँ से सब पॉजिटिव यहाँ तक, फिर यहाँ देखो एक नेगेटिव कैंडल होती है, फिर ये पॉजिटिव दो कैंडल होती है, यहाँ गैप अप ओपन होके फिर ये नीचे आता है और फिर एक बहुत बड़ा गैप अप ओपन होता है, ये यहाँ आती है। यहाँ से फिर ये नीचे आया, सीधा यहाँ पे नीचे आया, नीचे आके यहाँ पे गया, ये देखो ये मार्केट की चाल। और फिर अभी इसने देखो यहाँ और यहाँ से आज एक बहुत बड़ी कैंडल इसने बनाया, यहाँ देखो इसके हाई को इसने ब्रेक करके क्लोज कर दिया है, ठीक है ना, इसके हाई को ब्रेक करके क्लो, क्लोज कर दिया है इसने। अब कल का रेजिस्टेंस ये है, ठीक है ना, दूसरा ये है। तो ये सब चीज़ें आपको देखना है। और सपोर्ट क्या है, सपोर्ट ये है और सपोर्ट ये है, इसके बाद सपोर्ट ये है, ये वाला। तो ये सपोर्ट रेजिस्टेंस है। अब हम लोग देखते हैं कि कल हम bank nifty को कैसे ट्रेड करेंगे। आज तो फ्लाइट का एरिया बहुत बड़ा है, पंद्रह मिनट पे चल तो चलो तो पाँच मिनट पे अपन लोग चलते हैं, ये देखते हैं क्या है। देखिए अगर bank nifty कल पैंतालीस चार सौ सत्तर पकड़ लो, पैंतालीस चार सौ सत्तर यहाँ से लेके यहाँ तक चौवालीस चार सौ सत्तर से लेके चौवालीस छः सौ, यहाँ पे कहीं भी ओपन हो जाए, ओपन होके सस्टेन करे, या सस्टेन नहीं करेगी, देखो यहाँ पे थोड़ा सस्टेन करी है, अगर सस्टेन नहीं करेगी ऊपर जाएगी तो फिर ऐसे ही प्राइस एक्शन बनना चाहिए जैसे इसमें बना हुआ है। एक मिनट इसको फिर से एक बार दिखा दूं आपको। देखो ये हमारी पाँच मिनट का सपोर्ट रेजिस्टेंस है। यहाँ पे क्या होती है, मार्केट खुलती है, खुल के बस यहाँ पे ऐसे सस्टेन करती है दस पंद्रह मिनट, तो इससे कुछ नहीं होगा। ये ब्रेक करके ऊपर आई, ऊपर आने के बाद में फिर इसने यहाँ पे सपोर्ट लिया, फिर ऊपर गई, फिर भी इसने ताकत नहीं, फिर सेलर सेलर क्या है ना, फिर दबाव बना दिए, फिर नीचे आती है, फिर यहाँ पे थोड़ा सा सस्टेन करके फिर यहाँ से निकलती है। तो ये इतनी इतनी देर में अगर सस्टेन करके ऊपर निकलेगी तो हम लोग बस यहाँ पे जैसे ये क्लोज करेगी, ये सपोर्ट को रेजिस्टेंस को ब्रेक करके क्लोज करेगी, ये चाहे जिस साइड होगी, चाहे इस साइड आए या इस साइड आए, अगर ये सस्टेन कर ली एक घंटे के आसपास तो जिस साइड भी निकलेगी उसके ऊपर हम यहाँ पे एंट्री ले लेंगे। अगर ये सस्टेन नहीं करती, दूसरी तीसरी कैंडल ही निकल जाती है, तो हम ऐसा जैसा ये देखो दो तीन चार कैंडल के बाद ऊपर निकल गई, तो हम लोग एक स्विंग का इंतजार करेंगे कि एक स्विंग बने, ठीक है ना। जैसे ये स्विंग ब्रेक करेगी, ये वाला चाहे ऊपर हो नीचे हो, ये ब्रेक करके यहाँ क्लोज करे, इसके बाद जो भी कैंडल बनेगी उसके ऊपर या नीचे, यहाँ पे हम उसके नीचे यहाँ पे एंट्री लेंगे, ठीक है ना। तो हमको सिर्फ स्विंग का इंतजार करना है। और हमारा टारगेट क्या होगा, अब टारगेट तो बहुत हो गया है, देख लो ये पैंतालीस छः सौ है। अगर ऊपर की तरफ जाएगी तो हमारा टारगेट होगा चौवालीस सात सौ, चौवालीस आठ सौ और चौवालीस नौ सौ। ये जो हंड्रेड का फिगर है, मैं अपनी सुविधा के लिए ऐसा करता हूँ, लेकिन इसमें दस बीस पॉइंट कम ज़्यादा हो सकता है, इसको आपको ध्यान रखना है। ऐसा नहीं कि हमने सात सौ बोला तो ये छः सौ अस्सी भी हो सकता है और सात सौ दस पंद्रह भी हो सकता है। इसमें भी ऐसे दस बीस पॉइंट ऊपर नीचे हो सकता है। अगर पुट साइड आएंगे तो पुट साइड में हम लोग कहाँ क्या करेंगे, पुट साइड में हमारा पहला टारगेट ये होगा, ये क्या कितना है, चौवालीस चार सौ। पुट साइड में हमारा पहला टारगेट, ये पुट साइड है चौवालीस चार सौ। दूसरा टारगेट हमारा ये होगा चौवालीस तीन सौ, तीसरा टारगेट ये होगा चौवालीस दो सौ। ये हमारा टारगेट होगा पुट साइड का। अगर ये गैप अप ओपन हो जाएगी तो क्या करेंगे? अब ये चौवालीस पाँच सौ पहुँच गई है, चौवालीस छः सौ के ऊपर पहुँच गई है। अगर ये सात सौ, आठ सौ हो जाती है तो भी हमारा मान लो सात सौ के ऊपर हो गई तो हमारा टारगेट क्या होगा? अगर ये सस्टेन करेगी एक घंटा, उसके बाद ऊपर जाएगी तो जैसे ही हमारे सपोर्ट को, हमारे रेजिस्टेंस को या सपोर्ट को ब्रेक करके क्लोज करेगी, वैसे हम जो अगली कैंडल बनेगी उसके ऊपर, यहाँ उसके ऊपर और यहाँ इसके नीचे एंट्री लेंगे। लेकिन अगर ये पहले ही कैंडल ओपन होती है, ओपन होने के बाद हम सपोर्ट रेजिस्टेंस खींच देंगे। इसके बाद में ये क्या करेगी, यहाँ पे एक कैंडल बनाई, दो कैंडल बनाई, या फिर ऐसे ऊपर बाहर निकल गई, दो तीन कैंडल में ही बाहर निकल गई, तो हम लोग एक प्राइस एक्शन का इंतजार करेंगे कि ये ऊपर जाए और एक बार नीचे आए। यहाँ पे भी वैसे है, यहाँ पे एक एक यन हम इंतजार करेंगे, यन फॉर्मेशन हो, यहाँ पे एक यन फॉर्मेशन हो। जब यन का फॉर्मेशन हो जाएगा, ये एरिया, ये जो है कोण, इसको ब्रेक करके क्लोज करेगी, इस कोण को ब्रेक करके क्लोज करेगी, उसके नीचे यहाँ पे पुट साइड नीचे और कॉल साइड ऊपर, कॉल साइड यहाँ पे ऊपर, यहाँ पे हम एंट्री लेंगे। ये हमारा एंट्री पॉइंट होगा और ये हमारा एसएल होगा। ठीक है, हमारा टारगेट क्या होगा, गैप अप में 700 के ऊपर जाएगा तो पहला टारगेट होगा हमारा चौवालीस नौ सौ, दूसरा होगा पैंतालीस हजार और तीसरा होगा पैंतालीस एक सौ। ये पुट साइड होगा। और कॉल साइड क्या होगा टारगेट हमारा, चौवालीस छः सौ, चौवालीस पाँच सौ, चौवालीस चार सौ। ये हमारा टारगेट होगा पुट साइड का गैप अप में। और गैप डाउन अगर ओपन हो जाती है तो क्या करेंगे, अगर ये गैप गैप डाउन हो जाती है चौवालीस हज़ार एक सौ के आसपास, अगर ये चौवालीस हज़ार पे या चौवालीस हज़ार के एक आसपास में gap up gap down open हो जाए तो हम क्या करेंगे, मान लीजिए चौवालीस या चौवालीस हज़ार यहाँ पे हो गई है, तो फिर हमारा ट्रेडिंग का तो वही रहेगा जैसा हम ट्रेड करते हैं। पहले एक अगर सस्टेन करके ऊपर जाएगी तो इसके ऊपर लेंगे, या नीचे गई तो नीचे इसके बाद लेंगे, या अगर सस्टेन नहीं करती है तो हम एक स्विंग का इंतजार करेंगे। ये स्विंग बन जाए तो जैसे स्विंग बनेगा और स्विंग का ये जो एरिया है ये इसको ब्रेक करके क्लोज करेगी, वैसे हम एंट्री ले लेंगे। तो हमारा टारगेट क्या होगा, हमारा टारगेट होगा कॉल साइड में चौवालीस तीन सौ, ये कॉल साइड है, चौवालीस तीन सौ, दूसरा होगा, एक पहला हो गया, ये दूसरा होगा, चौवालीस तीन सौ पचास, और तीसरा ये होगा चौवालीस चार सौ पचास। ये हमारा कॉल साइड का होगा। और पुट साइड का हमारा टारगेट होगा तिरालीस नौ सौ, तिरालीस आठ सौ और तिरालीस सात सौ। तो दोस्तों ये हमारा bank nifty का प्रोडिक्शन है, अनुमान है। कल हमने जो जैसा भी अनुमान लगाया था, आज bank nifty ने या निफ्टी ने उससे अच्छा काम किया है। तो आप लोग उसको देखिए, समझिए और ट्रेड करिए रिस्क रिवार्ड के साथ में। अब आप लोग भी ट्रेड करिए और हमको आप, आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। आप लोग हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और कमेंट करें। आप कमेंट करेंगे, हम कमेंट का, आपके कमेंट का जवाब देंगे। आज हमको एक कमेंट मिला है, उसका जवाब हम क्या दें, हम यही नहीं समझ पा रहे हैं, क्योंकि भाई साहब ने जो हमको कमेंट किया था, आज बाज़ार उसके सीधा उलट रही है। फिर भी कमेंट करने के लिए उनको धन्यवाद। ऐसे ही आप लोग हमारा हौसला बढ़ाते रहिए, कमेंट करिए। आपका कमेंट का जवाब अगर सही रहेगा, हम उचित समझेंगे तो जवाब देंगे, नहीं तो आप लोग आज़ाद हो, आप लोग कभी भी कुछ भी कमेंट कर सकते हो। हम आपके कमेंट का स्वागत करते हैं। तो दोस्तों आज इतना ही, मिलेंगे हम कल फिर एक नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।